नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel Sonam's gardening passion पर। तो जैसा कि आप देख रहे हैं ये gudhal का प्लांट है। आज हम इसके बारे में जानेंगे और साथ ही साथ मैंने इसे कैसे ग्रो किया है और रिपोर्ट किया है यह भी मैं एंड में बताऊंगी, तो एंड तक ज़रूर बने रहें। हम जब भी किसी प्लांट को लगाते हैं तो हमें उसके बारे में जानकारी प्राप्त करना बहुत ही आवश्यक होता है। तो चलिए जानते हैं इस पौधे के बारे में। gudhal का जो फूल है वो देखने में बहुत ही आकर्षक होता है। gudhal को अंग्रेजी में hibicus कहते हैं। gudhal का फूल जितना ज़्यादा आकर्षक और खूबसूरत होता है उतने ज़्यादा ही इसके फ़ायदा फ़ायदे होते हैं। gudhal को हिंदी में जावा कुसुम के नाम से भी जानते हैं। ये कई रंग के होते हैं, लाल, पीला, सफ़ेद, गुलाबी, ऑरेंज। इनकी जो पत्तियां हैं वो गाढ़े हरे रंग की होती है। इसका इसका जो पौधा है वह आकार में दस से पंद्रह फीट तक भी हो जाता है। आइए जानते हैं इस फूल की सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली कुछ प्रमुख प्रजातियों के बारे में। तो सबसे पहला जो है वो है शेरोन का गुलाब, हार्डी hibicus, रोज़ मेलो और उष्णकटिबंधीय hibicus. इस फूल की पूरी दुनिया में लगभग दो सौ से ज़्यादा प्रजातियां पाई जाती हैं। अब हमने इसके बारे में थोड़ी जानकारी प्राप्त की। अब हम जानते हैं कि इस फूल का उपयोग क्या-क्या होता है। तो सबसे पहला, बालों के लिए gudhal का फूल बहुत ही फ़ायदेमंद माना जाता है। अगर आप जो ऑयल लगाते हैं इसमें इनके फूलों को डालकर थोड़ा सा ऑयल को गर्म करके अपने बालों में ठंडा करके अपने बालों में यूज़ करते हैं तो आपके बालों को में जो झड़ने की समस्या है वो कम हो जाती है। साथ ही साथ आपके बाल जो हैं वो घने और सुंदर काले बने रहते हैं। दूसरा है, gudhal की चाय भी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। तीसरा, gudhal के फूल में समृद्ध मात्रा में पाए जाने वाले आयरन और विटामिन सी सर्दी जुकाम में भी राहत दिलाते हैं। भारतीय आयुर्वेदिक चिकित्सा में भी इसका उपयोग बहुत मात्रा में होता है। तो ये हमने कुछ उपयोग के बारे में जान लिया है gudhal के फूलों के। अब हम जानते हैं कि gudhal के फूल हम कैसे उगाएं, किस किन तरीकों से हम gudhal के फूलों को उगा सकते हैं। तो सबसे पहला है बीज से। आप बीज से उगा सकते हैं, नर्सरी से पौधा लाकर आप उगा सकते हैं, साथ ही साथ कटिंग से भी इसे बहुत ही आसानी से उगाया जा सकता है। अब हम बात करते हैं कि मिट्टी कैसी होनी चाहिए इस सॉइल के लिए। अगर हम पॉट में लगाते हैं तो मिट्टी का उपजाऊ होना बहुत ज़रूरी है। तो आप जब भी मिट्टी बनाएं अपने पॉट के लिए तो अस्सी परसेंट उसमें गार्डन सॉइल लें, दस परसेंट गोबर की खाद लें, साथ ही साथ दस परसेंट उसमें वर्मी कंपोस्ट ज़रूर मिलाएं। और अगर आप इसके सिवा भी कुछ डालना चाहते हैं तो आप नीम नीम खली या फिर नीम की सूखी पत्तियों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आइए जानते हैं कि ये पौधा किस किस मौसम में अच्छी तरह से ग्रो करता है। तो सबसे पहले तो आपको बता दूं कि ये पौधा गर्मियों का है। ये गर्मियों में बहुत ही अच्छी तरह से ग्रो करता है। सर्दियों में इसकी केयर करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, तो सर्दियों में ये बढ़ना बंद हो जाता है। ये गर्मी वाला पौधा है, इसे ज़्यादा नमी पसंद नहीं होती। खाद ऐसी दें जिसमें पोटेशियम और फास्फोरस मौजूद हो। आप चाहे तो गमले के अंदर केले के छिलकों को बारीक काट कर भी डाल सकते हैं। सर्दियों में इसे खाद बिल्कुल भी ना दें।
अब चलिए देखते हैं कि मैंने इस पॉट को, इस पौधे को कैसे लगाया है। ये देखिए, ये मेरा पौधा है, ये मैंने कटिंग से उगाया है। जैसा कि आप देख रहे हैं वहाँ पर मैंने एक कटिंग लगाई थी और ये पौधा देखिए काफ़ी ग्रो हो गया है। अब इस पौधे को हम ज़मीन में लगाएंगे क्योंकि मैं अक्सर जो पौधे हैं वो गार्डन में ही अपने लगाती हूँ। तो अगर आप पॉट में लगाना चाहते हैं तो आप मेरे मेथड को यूज़ कर सकते हैं जो मैंने पहले जानकारी दी। ये देखिए, मैंने एक खड्डा खन लिया है, उसके साथ ही मैंने इसमें थोड़ा सा टर्माइट पाउडर डाल दिया है ताकि जो कीड़े मकोड़े लगते हैं हमारी जड़ों को खा जाते हैं वो ना लगे। साथ ही साथ इसमें मैंने नीम की पत्तियाँ, सूखी नीम की पत्तियाँ जो है नीचे बिछा दी हैं ताकि हमारे पौधों को जो है खाद भी मिलती रहे सूखी पत्तियों द्वारा। तो ये जो है ये मैंने कर लिया है। अब मैं क्या कर रही हूँ कि गमले में से मैं इसे निकाल रही हूँ। गमले को आप जब भी निकालें अपने दोनों हाथों का दोनों उंगलियों का सहारा लें और इसे टैप करें, ये बहुत ही आसानी से निकल जाता है। निकालने के बाद आप चाहे गमले में लगा रहे हैं या ज़मीन में, आप उसकी जड़ों को थोड़ा सा साफ़ कर दें। साफ़ करने के साथ ही आप अब इस पर मिट्टी इसे लगाकर मिट्टी इस पर चढ़ा दें इस तरह से, जैसा कि मैं कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। मैंने थोड़ी सी इसमें काली मिट्टी डाली है क्योंकि मेरी जो मिट्टी है वो जो ज़मीन की मिट्टी है वो लाल मिट्टी है, तो इसीलिए अभी प्लांट को तुरंत ही मैं लगा रही हूँ, इसलिए मैं थोड़ी सी काली मिट्टी भी उसकी जड़ों के आसपास डाल रही हूँ ताकि वह जो है उसमें वो मिट्टी को एक्सेप्ट कर ले। ये देखिए, मैंने इसे डाल लिया है बहुत ही अच्छी तरह से। ये चारों तरफ से मैंने इस पौधे को अब लगा दिया है। अब पौधे को अच्छी तरह से हम चारों ओर से इस पर मिट्टी चढ़ा देंगे ताकि ये पौधा जो है स्टेबल हो जाए इस तरह से, जैसा कि आप देख रहे हैं। अब आपको करना ये है, मिट्टी चढ़ाने के बाद आपको जब भी आप रीपॉटिंग करते हैं किसी भी प्लांट की तो आपको पानी उसमें बहुत अच्छी तरह से देना है, चाहे वो गमले में आप लगा रहे हो या फिर आप इसे ज़मीन में लगा रहे हो। ये देखिए, अच्छी तरह से मिट्टी चढ़ाने के बाद हम इसको अच्छी तरह से पानी दे देंगे। तो पानी देना बहुत ज़रूरी होता है। ये देखिए, मैं पाइप से पानी दे रही हूँ। आप जो है आप, आप गमले में लगाते हैं तो इतने पानी की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन मैं ज़मीन में लगा रही हूँ इसलिए मैं थोड़ा ज़्यादा ही पानी डाल रही हूँ। तो इस तरह से आप भी gudhal का पौधा जो है बहुत ही अच्छी तरह से आसानी से लगा सकते हैं और अपने घर में ही एक अच्छा पौधा लगाने के साथ साथ ये इसके फूल जो हैं ये पूजा पाठ में भी बहुत काम आते हैं। तो आप इन फूलों को पूजा के लिए भी उपयोग कर सकते हैं।
वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।